Vitamin C यानी एस्कॉर्बिक एसिड हमारे शरीर के लिए बेहद जरूरी विटामिन में से एक है। अगर शरीर में इस विटामिन की कमी होती है तो फिर शरीर में कई गंभीर लक्षण भी होते हैं, क्योंकि विटामिन c एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है और ये शरीर के इम्यून सिस्टम, मेटाबॉलिज्म और शरीर के सर्कुलेटरी सिस्टम की क्रिया के लिए बहुत जरूरी होता है। इसलिए ये जानना भी बेहद जरूरी होता है कि इस विटामिन की कमी के क्या लक्षण होते हैं। जान लीजिए vitamin c ki kami के लक्षणों को आसानी से घर पर ही पहचाना जा सकता है। इसकी कमी के कई लक्षण होते हैं, जैसे बार-बार सर्दी जुकाम का होना जिसका कोई भी साफ कारण नहीं मिल रहा हो और आप जल्दी-जल्दी बीमार होते रहते हैं, क्योंकि vitamin c ki kami होने से आपका इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो जाता है और ऐसे में आप बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन की चपेट में आसानी से आ जाते हैं। मसूड़ों में सूजन और मसूड़ों से खून आना भी vitamin c ki kami के लक्षण हो सकते हैं, क्योंकि हमारे मसूड़े भी कोलेजन से बने होते हैं और विटामिन c ब्लड क्लोटिंग और कोलेजन की प्रक्रिया के लिए बहुत जरूरी होता है। इसलिए vitamin c ki kami होने पर मसूड़े फूलना या ब्रश करने पर दांतों से खून बहने की समस्या बढ़ सकती है और कई बार मसूड़ों में सड़न होने की वजह से मुंह से बदबू भी आने लगती है। जान लीजिए बिना किसी वजह के नाक से खून बहना यानी नकसीर बहना भी vitamin c ki kami का ही संकेत होता है। किसी भी घाव का धीरे भरना भी vitamin c ki kami के लक्षणों में से एक है, क्योंकि चोट लगने पर खून और ऊतकों से विटामिन c कम हो जाता है और शरीर को कोलेजन बनाने के लिए vitamin c की जरूरत होती है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो स्किन रिपेयर का काम करता है, इसलिए vitamin c ki kami होने पर घाव देरी से भरता है। ये भी जान लीजिए शरीर के जोड़ों में दर्द और सूजन होना भी vitamin c ki kami से हो सकता है, क्योंकि जोड़ों में बहुत अधिक कोलेजन युक्त संयोजी ऊतक होते हैं। इसलिए जब शरीर में vitamin c ki kami होती है तब इसका असर शरीर के जोड़ों पर भी होता है, क्योंकि जोड़ों में कोलेजन का स्तर कम होने की वजह से दर्द और सूजन की समस्या हो जाती है और गंभीर रूप में vitamin c ki kami से घुटनों और जोड़ों में तेज दर्द हो सकता है और कई बार तो इंसान को चलने में भी काफी दिक्कत होती है।
याद रहे, खून की कमी होना भी विटामिन सी की कमी का एक लक्षण है। जान लीजिए, विटामिन सी की कमी इंसान में खून की कमी का कारण भी बनती है, क्योंकि vitamin C red blood cells में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन के लिए सबसे जरूरी आयरन के एब्जॉर्ब होने में मदद करता है। इसलिए विटामिन सी की कमी होने पर शरीर में आयरन की कमी भी हो जाती है और आयरन की कमी से शरीर में खून की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से चक्कर आना, सांस लेने की समस्या, शरीर में पीलापन और सरदर्द जैसी समस्या हो सकती है। इनके अलावा विटामिन सी की कमी होने पर थकावट जल्दी आ जाती है और मूड भी सही नहीं रहता है। इसलिए जान लीजिए कि आयरन के सही उपयोग के लिए शरीर में विटामिन सी का होना बेहद जरूरी है। जान लीजिए, अगर बाल गिर रहे हैं और नाखून टूट रहे हैं तो इसका मतलब शरीर में विटामिन सी की कमी है, क्योंकि बाल झड़ना और नाखूनों का टूटना भी विटामिन सी की कमी में अक्सर देखा जाता है। इसकी वजह ये है कि शरीर में नए टिश्यूज के निर्माण और उनकी ग्रोथ के लिए विटामिन सी बहुत जरूरी होता है। इसलिए याद रखिए कि विटामिन सी शरीर में कोलेजन बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाता है। कोलेजन वो प्रोटीन है जो हमारी स्किन, हमारे बाल, शरीर के जोड़ों और मांसपेशियों के लिए बहुत ही जरूरी होता है। इसी वजह से विटामिन सी की कमी होने पर बाल झड़ना, नाखून टूटना और स्किन में रूखापन होना आम समस्या है। साथ ही स्किन बेजान हो जाती है। इनके अलावा कुछ लोगों के झुर्रियां भी समय से पहले ही आ सकती हैं और आंखों के नीचे काले घेरे भी बन सकते हैं। अब ये भी जान लीजिए कि तेजी से वजन बढ़ना और पेट का निकलना भी विटामिन सी की कमी से हो सकता है, क्योंकि विटामिन सी शरीर के फैट को एनर्जी में बदलने का काम भी करता है। इसलिए जब शरीर में विटामिन सी पूरी मात्रा में नहीं होता है तो शरीर के अंदर चर्बी बढ़ जाती है और खास तौर से पेट पर जमा चर्बी बढ़ने लगती है, जिससे पेट बाहर निकलने लगता है। जान लीजिए, विटामिन सी की बहुत अधिक कमी होने पर खतरनाक रूप से स्कर्वी रोग हो जाता है और ऐसे में जगह-जगह से स्किन फटने लगती है और खून भी निकलने लगता है, दांत भी ढीले होकर गिर सकते हैं। साथ ही जोड़ों में तेज दर्द और शरीर में बेहद कमजोरी भी आ जाती है और कई तरह की बीमारियां भी आपको घेर लेती हैं। स्कर्वी रोग के और भी कई लक्षण होते हैं और इलाज के लिए मरीज को डॉक्टर के पास ही जाना पड़ता है। इसलिए विटामिन सी की अधिक कमी होने से पहले ही इसकी पूर्ति करना बेहद जरूरी है।
याद रखिए, पुरुषों को रोजाना 90 मिलीग्राम विटामिन सी की जरूरत होती है और महिलाओं को 75 मिलीग्राम विटामिन सी की रोजाना जरूरत होती है। ये भी जान लीजिए कि विटामिन सी की कुछ मात्रा ही शरीर में स्टोर होती है और ज्यादातर अतिरिक्त विटामिन सी यूरिन के जरिए शरीर से बाहर निकल जाता है। विटामिन सी को हमारा शरीर ज्यादा दिन के लिए स्टोर नहीं रख सकता है, जिसकी वजह से शरीर में स्टोर विटामिन सी कुछ दिन में ही खत्म हो जाता है। इसलिए खाने में इसकी निरंतर पूर्ति करना बहुत जरूरी होता है। ये विटामिन सब्जियों और फलों में काफी अच्छी मात्रा में मिलता है, जैसे फलों में संतरा, अमरूद, पपीता, आम, अनानास, कीवी, स्ट्रॉबेरी और स्टार फ्रूट आदि में अच्छी मात्रा में है। और सब्जियों में आंवला, नींबू, बंद गोभी, ब्रोकली, टमाटर, पालक, शिमला मिर्च, गोभी, मूली, शकरकंदी, हरी मिर्च और हरी धनिया आदि में भरपूर मात्रा में मिलता है। इनके अलावा ये भी याद रहे कि लगभग सभी फलों और सब्जियों में इसकी कुछ न कुछ मात्रा मौजूद ही रहती है, इसलिए फलों और सब्जियों से इसकी कमी को आसानी से पूरा किया जा सकता है। जान लीजिए, ये विटामिन अनाजों में नहीं पाया जाता है, लेकिन अंकुरित अनाजों में और खमीरीकृत आहार में इसकी कुछ मात्रा मिल सकती है। साथ ही दूध और दूध से बने पदार्थों में भी ये बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है और ड्राई फ्रूट्स यानी मेवों में भी ये बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। इसलिए दूध, मेवे और अनाजों से विटामिन सी की कमी को पूरा नहीं किया जा सकता है। ये भी याद रहे कि विटामिन सी की कमी ज्यादातर मांसाहारी लोगों में ही होती है, क्योंकि विटामिन सी मांसाहारी खाने में बहुत ही कम पाया जाता है। हालांकि मांसाहारी खाने में ऑर्गन्स मीट में जैसे दिल, गुर्दा, कलेजी, भेजा आदि में इसकी कुछ मात्रा मिलती है जो काफी कम होती है। यानी मीट, अंडा और मछली आदि से विटामिन सी की कमी पूरी नहीं की जा सकती है और सिर्फ शाकाहारी खाने से ही विटामिन सी की कमी को आसानी से पूरा किया जा सकता है, क्योंकि विटामिन सी सबसे अधिक मात्रा में फलों और सब्जियों में ही पाया जाता है। इसलिए शाकाहारी लोगों में इसकी पूर्ति आसानी से हो जाती है और शाकाहारी लोगों में इस विटामिन की कमी भी बहुत ही कम होती है। लेकिन अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कौन सी सब्जियों और फलों में विटामिन सी सबसे ज्यादा पाया जाता है, और किस फल और सब्जी में कितनी मात्रा में विटामिन c पाया जाता है, तो इसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो भी देखें। आप भी विटामिन c से जुड़ी अपनी जानकारी कमेंट में जरूर लिखें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।